आईवीएफ का स्टेप बाय स्टेप procedure क्या होता है? अब देखो, अगर आपको आईवीएफ एडवाइस किया है ना, तो आप गूगल करोगे, आप यूट्यूब पे देखोगे, अपने आस पड़ोस में पूछोगे, कोई बोलेगा आईवीएफ में तो इतने पेनफुल इंजेक्शंस होते हैं, कंप्लीट बेड रेस्ट की ज़रूरत होती है, आईवीएफ बहुत मुश्किल है, मत कराओ। लेकिन आईवीएफ के बारे में आपको फुल जानकारी होनी चाहिए। आईवीएफ ट्रीटमेंट के बारे में आपने मन बना लिया है तो इम्पॉर्टेंट है कि आप एक fertility centre, dedicated fertility centre जो कि रजिस्टर्ड है, वहां पर आप बात करें, उनसे अच्छे से समझें। देखिए, आईवीएफ एक सिंपल सा ऐसे रैंडम ट्रीटमेंट नहीं है। आईवीएफ ट्रीटमेंट के साथ एक इमोशनल जर्नी है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप जो फर्टिलिटी सेंटर चूज़ करें उसमें आप एकदम कंफर्टेबल हों। डेफिनेटली वहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, बट इसके अलावा आप बैठ के अपने फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट से अच्छे से बात कर पाएँ, आपकी सारी क्वेरी सॉल्व हो, ये आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है। अब जब आईवीएफ प्लान करते हैं तो हम पहले कोशिश करते हैं कि एक महीने पहले से आपको प्रिपेयर करना स्टार्ट करें। हम हमेशा एक महीने पहले से आपको मेडिसिन वगैरह सब देते हैं जिससे आपका एग का क्वालिटी वगैरह थोड़ा बेटर हो। आपके कुछ बेसिक टेस्ट्स कराए जाते हैं ताकि अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो उसको हम पहले ट्रीट कर लें। आईवीएफ का प्रोसेस किसी भी फर्टिलिटी प्रोसेस की तरह पीरियड के सेकंड या थर्ड डे से स्टार्ट होता है। पीरियड के सेकंड या थर्ड डे आपको डेली इंजेक्शंस लगते हैं, यूजुअली नाइन टू इलेवन डेज के इंजेक्शन लगते हैं। ये जो इंजेक्शंस होते हैं, मैं अपने सेंटर की बात कर सकती हूँ, हमारे यहाँ पेनलेस इंजेक्शंस होते हैं जो कि पेशेंट्स खुद लगा लेते हैं। ये नौ से ग्यारह दिन में आपको तीन चार बार बुलाया जाता है अल्ट्रासाउंड मॉनिटरिंग के लिए, जिसमें हम देखते हैं आपके एग्स जो हैं वो अच्छे से बन गए हैं या नहीं। और जब आपके सारे एग्स हमको बहुत अच्छे दिख जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, तब हम रेडी करते हैं आपको एग रिट्रीवल के लिए। एग रिट्रीवल के लिए आपको एग्जैक्ट टाइम दिया जाता है ट्रिगर शॉट का। ट्रिगर शॉट यूजुअली रात को लगता है, इसीलिए मैं अपने पेशेंट्स को पहले से बता के रखती हूँ कि देखो, एक आपका इंजेक्शन है जो आपको रात को लगाना पड़ेगा। मेरे जो ट्रिगर शॉट्स हैं, क्योंकि पेशेंट्स पूरे टाइम इतना ट्रेन हो चुके होते हैं, my patients they take trigger shots by themselves, सब लोग खुद ही लेते हैं, बहुत ही कम कोई होता है एक या दो जो कि ट्रिगर शॉट जो है वो बाहर से लेते हैं। ये जो ट्रिगर शॉट है ये आप रात को एक पर्टिकुलर आपको टाइम दिया जाता है, उस टाइम पे आप लेते हो। उसके बाद मान लो आपने इलेवेंथ डे पे ट्रिगर शॉट लिया, आपको उसके अगले दिन मतलब ट्वेल्थ डे पे, twelfth day of your period, उस दिन पे आपको कुछ नहीं करना होता। थर्टींथ डे पे मतलब ट्रिगर शॉट लेने के thirty four to thirty six hours बाद आपका एग रिट्रीवल होता है। अगर मान लो आज रात को मैंने पेशेंट को दस बजे ट्रिगर शॉट दिया है तो मैं परसों सुबह साढ़े आठ नौ बजे के अराउंड उनका ओवम पिकअप करूंगी। ओवम पिकअप के लिए हम सुबह पेशेंट को खाली पेट बुलाते हैं। खाली पेट मतलब खाना भी नहीं खाना है, पानी भी नहीं पीना है। हम इनको एडवाइस करते हैं कि वो talc, perfume, jewellery, nail paint ये कुछ ना लगाएं, क्योंकि ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनसे फ्यूम्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं और अंदर हमारी जो लैब है उसके, उसमें एम्ब्रियोज़ को और एग्स को अफेक्ट करता है ये। सुबह अगर साढ़े आठ बजे ओवम पिकअप है तो हम उसे थोड़ी देर पहले ही बुलाते हैं पेशेंट को, ताकि पेशेंट कंफर्टेबल हो जाए, डॉक्टर से मिल ले। जो ओवम पिकअप का प्रोसेस है वो अंडर एनेस्थीसिया होता है, शॉर्ट एनेस्थीसिया होता है, आपको बिल्कुल पता नहीं चलता। जब आपको ओवम पिकअप के लिए लेते हैं अराउंड उसी टाइम पे हस्बैंड सैंपल दे देते हैं अपना स्पर्म का। ओवम पिकअप स्पेशलाइज्ड ओटी में होता है, जो कि आईवीएफ की ओटी होती है, जिसमें और कोई procedure नहीं होता। ये इम्पॉर्टेंट है कि आपकी डेडिकेटेड आईवीएफ लैब और आईवीएफ ओटी में ही आपका procedure हो। जब अंडर एनेस्थीसिया ओवम पिकअप होता है तो उसमें हम अल्ट्रासाउंड, जिस जो आपका आज तक टीवीएस होता आया है, वो टीवीएस प्रोब इंसर्ट करते हैं। उसी के साइड में एक बायोप्सी नीडल होती है जो अल्ट्रासाउंड गाइडेड अंदर जाती है और सारे एग्स जो है वो बाहर निकाल लेती है। कोई आपको कट नहीं लगता, कोई टाँका नहीं आता और मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट का प्रोसेस होता है। जो ये एग्स निकाले हैं वो सब हाथ की हाथ ट्रांसफ़र हो रहे होते हैं आईवीएफ लैब में, जहाँ पे हमारे एम्ब्रियोलॉजिस्ट हैं वो रेडी होते हैं इन एग्स को एनालाइज करने के लिए। आपको procedure के बाद रिकवरी रूम में शिफ्ट कर दिया जाता है। आपको होश तुरंत आ जाता है क्योंकि छोटा सा procedure है, थोड़ा सा एनेस्थीसिया मिला होता है। ये जो एग्स एम्ब्रियोलॉजिस्ट देखते हैं इनको वो डिसाइड करते हैं फिर कि आईवीएफ करना है या इक्सी करना है। मेरे सेंटर पे आईवीएफ इक्सी दोनों की फैसिलिटी अवेलेबल है, बट मैं सभी पेशेंट्स का इक्सी नहीं करती क्योंकि इसमें उनका अननेसेसरली खर्चा ज़्यादा होता है। जिसमें ज़रूरत है उसमें हम इक्सी करते हैं। इक्सी के अंदर हम स्पर्म्स डायरेक्टली एग के अंदर इंजेक्ट करते हैं। आईवीएफ के अंदर हम एग को स्पर्म के साथ रख देते हैं, वो स्पर्म्स अपने आप जाके एग को फर्टिलाइज करते हैं। तो इक्सी जो है वो आईवीएफ का एक स्टेप ऊपर है। ये सब तो चल रहा है लैब में। अब आप जब रिकवरी रूम में होते हैं आपको होश तुरंत आ जाता है। हार्डली एक या दो घंटे लगते हैं यूजुअली मेरे पेशेंट्स को। हम क्योंकि एनेस्थीसिया दिया होता है, हम तीन से चार घंटे उनको ऑब्जर्वेशन में रखते हैं। जब वो एकदम कंफर्टेबल होते हैं, यूरिन पास कर लेते हैं, तब हम उनको घर के लिए भेज देते हैं। जब वो घर जाते हैं उससे पहले हम एक डिस्चार्ज समरी देते हैं जिसमें हम उनको बताते हैं कि हमारे इतने एग्स हमने रिट्रीव किए और इसके बाद उनको ये ये प्रिकॉशंस रखने हैं और ये मेडिसिन्स लेनी है। आईवीएफ के बाद आपको एक पर्टिकुलर दिन बुलाया जाता है। अगर आपका फ्रेश ट्रांसफ़र है तो ओवम पिकअप के चार या पाँच दिन बाद आपको बुलाया जाता है। मैं यूजुअली ब्लास्टोसिस्ट ट्रांसफर्स ही करती हूँ। तो हम अगर मंडे को पिकअप करते हैं तो Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday आपको हम फिर सैटरडे बुलाते हैं फ्रेश एम्ब्रियो ट्रांसफर के लिए। अब ये भी डिपेंड करता है, अगर किसी की लैब, जैसे हमारी लैब बहुत अच्छी है तो हमारे ब्लास्टोसिस्ट रेट्स भी बहुत अच्छे हैं। कई लैब बहुत जल्दी एम्ब्रियोज ट्रांसफर कर देते हैं, डे टू पे, डे थ्री पे। हम यूजुअली ब्लास्टोसिस्ट पे लेकर जाते हैं, इसी वजह से हमारे आईवीएफ का सक्सेस रेट काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपके एम्ब्रियोज हम इस साइकिल में ट्रांसफ़र नहीं कर रहे, फ्रीज कर रहे हैं, तो हम वो भी आपको बताते हैं और नेक्स्ट डे हम आपको इन्फॉर्म करते हैं कि जो आपके एग्स निकाले हमने उसमें से कितने हैं जो फर्टिलाइज हो पाए स्पर्म से। हर बार आपको हर स्टेज पे बताया जाता है कि आज हम हमें इतने फर्टिलाइज्ड एग मिले, आज हमारे इतने एम्ब्रियोज बने, इन एम्ब्रियोज को हम ऐसे फ्रीज कर रहे हैं। फ्रीजिंग रिकॉर्ड आपका सेव्ड होता है, आपको एआरटी समरी मिलती है जिसमें सब कुछ लिखा होता है ताकि एकदम ट्रांसपेरेंसी रहे। अब बहुत कॉमनली आप लोग ये जानना चाहते हो कि जो एग निकालने का प्रोसेस है वो क्या पेनफुल होता है और उसके बाद किन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखो, पेनफुल नहीं होता ये प्रोसेस क्योंकि ये अंडर एनेस्थीसिया होता है। अगर आपके एग्स हमारे बहुत सारे निकलते हैं तो कभी कभार आपको ना हैवीनेस होती है, वो चीज़ें कम करने के लिए हम कुछ मैसी मेडिसिन वगैरह देते हैं जिससे पेशेंट एक दो दिन में ही एकदम नॉर्मल हो जाते हैं। अगर आप ऑफिस वगैरह जाना चाहते हो आप वो भी जा सकते हो। हम आपको ओवम पिकअप के बाद बस ये ध्यान रखना होता है कि पाँच किलो से ज़्यादा आप वज़न ना उठाओ, आप रिलेशन मत रखो क्योंकि इस टाइम पे आपकी ओवरीज बहुत बल्की होती हैं, तो इसलिए हम बोलते हैं कि इस टाइम पे बेड रेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बट ओवर एक्सर्ट नहीं करना। अब अगेन मैं ये अपने सेंटर का एक्सपीरियंस आपको बता रही हूँ, पेशेंट्स को पेन इतना नहीं होता कि उनको पेन किलर लेने की ज़रूरत पड़े और ब्लीडिंग भी नहीं होती उस दिन। थोड़ा बहुत अगर आपको स्पॉटिंग हुई तो हुई, लेकिन हाँ अगर आपको मान लो पेन हो बहुत ज़्यादा, ब्लीडिंग हो या फिर पेट फूल जाए तो आपको अपने सेंटर पे बात करनी है। कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन होता है, कब्ज होता है, तो अगर ऐसा है तो आपको अपने सेंटर पे बताना है। इसके अलावा कोई भी डाउट है you should feel free to talk to your fertility specialist. देखो आईवीएफ नो डाउट एक बहुत अच्छा procedure है क्योंकि इसके ऊपर टेक्नोलॉजी है ही नहीं अभी साइंस में। लेकिन ऑल्दो मेरा एक आईवीएफ सेंटर है, बट फिर भी पहली चीज़ मैं आईवीएफ किसी को सजेस्ट नहीं करती। आईवीएफ हम तभी करते हैं जब हमने सब कुछ ट्राई कर लिया, बेस्ट ट्रीटमेंट दिए, बट फिर भी प्रेगनेंसी नहीं आ रही। नहीं तो कुछ क्लियर कट इंडिकेशंस होते हैं, जैसे मान लो ट्यूब ब्लॉक्ड है और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसमें हम लोग को लगता है कि नहीं, आईवीएफ ही उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। इसके अलावा अगर आपके कुछ डाउट्स हैं तो you can very well write in the comment section below.